जब हम कोई फ़िल्म या नाटक देखते हैं तो हमें ये पता होता है कि अभिनेताओं ने शायद एक स्क्रिप्ट से अपनी लाइनें सीखी हैं, जो अनिवार्य रूप से उन्हें बताती हैं कि क्या कहना है और कब कहना है। संगीत का एक लिखित टुकड़ा बिल्कुल उसी सिद्धांत पर काम करता है, एक बहुत ही बुनियादी तरीके से। ये कलाकार को बताता है कि क्या बजाना है और कब बजाना है। सौंदर्य की दृष्टि से कहा जाए तो बीथोवेन और जस्टिन बीबर के बीच बहुत अंतर है, लेकिन दोनों कलाकारों ने अपनी संगीत बनाने के लिए एक ही बिल्डिंग ब्लॉक का उपयोग किया है और वो है नोट्स। और हालाँकि अंतिम परिणाम काफ़ी जटिल लग सकता है। संगीत नोट्स के पीछे का तर्क वास्तव में बहुत सीधा है। आइए संगीत संकेतन के मूलभूत तत्वों पर एक नज़र डालें और ये जानें कि वो कला का काम बनाने के लिए आपस में कैसे मेलजोल करते हैं। संगीत पाँच समानांतर रेखाओं पर लिखा गया है जो पूरे पृष्ठ पर खींची जाती हैं। इन पाँच रेखाओं को स्टाफ कहा जाता है और स्टाफ दो अक्षों पर काम करता है, ऊपर और नीचे और बाएँ से दाएँ। ऊपर और नीचे वाला अक्ष कलाकार को नोट की पिच या क्या नोट बजाना है ये बताता है और बाएँ से दाएँ वाला अक्ष कलाकार को नोट की लय या उसे कब बजाना है ये बताता है। चलिए पिच से शुरू करते हैं। इसे समझने के लिए हम एक पियानो का उपयोग करेंगे। हालाँकि ये प्रणाली आपके द्वारा सोचे जा सकने वाले लगभग किसी भी उपकरण के लिए काम करती है। पश्चिमी संगीत परंपरा में पिचों का नाम वर्णमाला के पहले सात अक्षरों के नाम पर रखा गया है। A B C D E F और जी। उसके बाद ये चक्र खुद को दोहराता है। A B C D E F G A B C D E F G और इसी तरह आगे भी, लेकिन इन पिचों को उनके नाम कैसे मिले? उदाहरण के लिए यदि आपने पियानो पर पहले एफ़ बजाया और फिर एक और एफ़ उच्च या निम्न ध्वनि में बजाया तो आप देखेंगे कि वे बी की तुलना में काफ़ी समान लगते हैं। यदि हम इनमें से किसी एक रेखा या इनमें से किसी एक स्थान पर नोट डालते हैं तो हम कलाकार को उस पिच को बजाने के लिए कह रहे हैं। स्टाफ पर जितना ऊपर नोट रखा जाता है, पिच उतनी ही ऊँची होती है, लेकिन स्पष्ट रूप से इन नौ पिचों की तुलना में कई अधिक पिच हैं जो ये रेखाएँ और रिक्त स्थान हमें देते हैं। उदाहरण के लिए एक बड़ा पियानो 88 अलग अलग नोट बजा सकता है तो हम 88 नोटों को एक स्टाफ पर कैसे संघनित करें? इसके लिए हम स्टाफ की शुरुआत में रखे गए एक क्लेफ नामक अजीब से दिखने वाले आंकड़े का उपयोग करते हैं, जो एक संदर्भ बिंदु की तरह काम करता है। वो बताता है कि आपके उपकरण पर एक विशेष रेखा या स्थान एक विशिष्ट नोट से मेल खाता है। यदि हम ऐसे नोट बजाना चाहते हैं जो स्टाफ पर नहीं है तो हम एक तरह से छल करते हैं और अतिरिक्त छोटी रेखाएँ खींचते हैं तो इन्हें लेडजर लाइन कहा जाता है और उन पर नोट डाल देते हैं। यदि हमें इतनी सारी लेडजर रेखाएँ खींचनी है कि ये भ्रामक लगने लगे तो हमें एक अलग क्लेफ में बदलने की आवश्यकता हो सकती है। जहाँ तक एक कलाकार को ये बताने की बात है कि नोट को कब बजाना है, उसे दो मुख्य तत्व नियंत्रित करते हैं, ताल और लय। संगीत के एक टुकड़े की ताल अपने आप में उबाऊ है, वो सुनने में कुछ ऐसी लगती है। ध्यान दें कि ये बदलती नहीं है, ये बस खुशी से साथ में प्लग करता है।
ये धीमी या तेज या वास्तव में जैसे भी आपको पसंद हो वैसा जा सकता है। बात यह है कि जिस तरह घड़ी की दूसरी सुई एक मिनट को 60 सेकंड में विभाजित करती है और जैसे हर सेकंड भी हर दूसरे सेकंड जितना लंबा होता है, ताल संगीत के एक टुकड़े को समय के छोटे टुकड़ों में विभाजित करता है, जो सभी समान लंबाई के होते हैं, ताल। एक स्थिर ताल को नींव के रूप में हम अपनी पिच में लय जोड़ सकते हैं और इस समय पर संगीत वास्तव में बनना शुरू होता है। ये एक चौथाई सुर है। ये लय की सबसे बुनियादी इकाई है और ये एक ताल बनाता है। ये एक आधा नोट है और ये दो तालों को दर्शाता है। यहाँ पर पूरा नोट है जो चार तालों को दर्शाता है और ये आठवां नोट है, जिससे प्रत्येक का मूल्य आधी ताल है। बढ़िया। अब आप कहेंगे, इसका क्या मतलब है? आपने देखा होगा कि स्टाफ की लंबाई के पार कुछ ऐसी छोटी रेखाएँ हैं जो इसे छोटे छोटे वर्गों में विभाजित करती हैं। ये बार लाइनें हैं और हम प्रत्येक अनुभाग को बार के रूप में उल्लिखित करते हैं। संगीत के हर हिस्से की शुरुआत में क्लेफ के ठीक बाद कुछ ऐसा है जिसे समय हस्ताक्षर कहा जाता है, जो कलाकार को बताता है कि प्रत्येक बार में कितने ताल हैं। ये कहता है कि प्रत्येक बार में दो ताल हैं, ये तीन कहता है, ये चार इत्यादि। नीचे दी गई संख्या हमें बताती है कि ताल के लिए मूल इकाई के रूप में किस प्रकार के नोट का उपयोग किया जाना चाहिए। एक पूरे नोट से मेल खाता है दो से आधा नोट, चार से एक चौथाई नोट और आठ से आठवां नोट इत्यादि। तो समय हस्ताक्षर यहाँ हमें बताता है कि प्रत्येक बार में चार चौथाई नोट है, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार इत्यादि। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा, अगर हम केवल ताल पर ही टिके रहें तो ये उबाऊ हो जाता है, इसलिए हम कुछ चौथाई नोट को अलग-अलग लय के साथ बदल देंगे। ध्यान दें कि भले ही प्रत्येक बार में नोट की संख्या बदल गई हो, प्रत्येक बार में ताल की कुल संख्या नहीं बदली है, तो हमारी संगीत रचना कैसी लगती है? आह, ठीक लगती है, लेकिन शायद थोड़ी फीकी है, है ना? आइए अपनी पिच और लय के साथ एक और वाद्य यंत्र को जोड़ें। अब ये संगीत की तरह लग रहा है। निश्चित रूप से इसे जल्दी से पढ़ने और जो कुछ भी देखते हैं उसे हमारे वाद्य यंत्र पर बजाने के लिए कुछ अभ्यास की आवश्यकता होती है, लेकिन थोड़े समय और धैर्य के साथ आप अगले बीथोवेन या जस्टिन बीबर हो सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि किसी वाद्य को बजाने से आपके मस्तिष्क पर वास्तव में लंबे अरसे तक सकारात्मक प्रभाव पड़ता है? इस वीडियो में मस्तिष्क के भीतर झांक कर देखें कि संगीत हमें कितना अविश्वसनीय मानसिक अभ्यास प्रदान करता है और साझा करने लायक अधिक अध्यायों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।